तो दोस्तों आज का क्वेश्चन है कि which vitamin is important for coagulation factor, यानी कोagulation फैक्टर के लिए कौन सा ऐसा विटामिन है जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, या किस विटामिन की वजह से कोagulation जो फैक्टर है वह होता है। ऑप्शन चार है हमारे पास। पहला है vitamin A, vitamin B, vitamin K और विटामिन सी। तो दोस्तों जो कोagulation फैक्टर होता है उसके लिए जो विटामिन होता है वो विटामिन के होता है, यानी कि ऑप्शन हमारा सी सही होने वाला है कि विटामिन के जो होता है कोagulation फैक्टर के लिए सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है, यानी विटामिन के से ही कोagulation होता है। दूसरा क्वेश्चन है कि व्हाट इज कॉल्ड फाइब्रोनोजन, यानी फाइब्रोनोजन क्या कहलाता है। इसमें से जो फैक्टर दिया हुआ है हमारे पास ऑप्शन में, फैक्टर वन को हम फाइब्रोनोजन कहते हैं, या फैक्टर टू को, या फैक्टर फोर को, या फैक्टर फाइव को। तो इसमें से कौन सा ऐसा फैक्टर है जिसको हम फाइब्रोनोजन कहते हैं। तो मैं आपको बता दूं दोस्तों, जो फैक्टर होता है वो कई तरह के होते हैं, लेकिन यहाँ पे चार ऑप्शन दिया है, तो जिसमें से जो पहला ऑप्शन है यानी कि फैक्टर वन को हम फाइब्रोनोजन कहते हैं। जब कभी भी आप कोagulation का अगर स्टडी करोगे तो उसमें फैक्टर के बारे में बहुत सारी जानकारी देखने को मिलेगा आपको, तो फिर वहाँ से आप नॉलेज ले सकते हो। तब तक चैनल को जरूर Subscribe कर देना और बेल आइकन को जरूर प्रेस करना। दूसरा क्वेश्चन, तीसरा क्वेश्चन है what is factor eleven and twelve, यानी कि फैक्टर ग्यारह और बारह क्या है। प्लेटलेट फैक्टर है कि हीट लेवल फैक्टर है कि विटामिन के फैक्टर है कि कंटैक्ट फैक्टर है। तो दोस्तों यहाँ पर ऑप्शन होगा डी, यानी कि कंटैक्ट फैक्टर। कंटैक्ट फैक्टर का मतलब ये होता है जो जब फैक्टर इलेवन और ट्वेल्व जब एक साथ दोनों आते हैं, यानी किसी स्लाइड या ग्लास को जब देखते हो जब एक साथ दोनों जुड़ते हैं तो उसको हम कंटैक्ट फैक्टर बोलते हैं। तो ऑप्शन हमारा यहाँ पे सही होगा डी, यानी कि फैक्टर ग्यारह और बारह जो होता है वो कंटैक्ट फैक्टर होता है, यानी कि एक दूसरे के धातु को जुड़ाव करता है, जोड़ने के काम करता है। तो यहाँ पे ऑप्शन डी करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि preventive blood loss of body, यानी कि हमारे बॉडी में पहले से जब ब्लड लॉस होता है, preventive blood loss of body, उसको हम क्या बोलते हैं, यानी कि पॉलीसाइथेमिया, एनीमिया, कोagulation या हेमोस्टेसिस। तो दोस्तों बता दो जो पॉलीसाइथेमिया होता है वो प्रिवेंटिव ब्लड लॉस नहीं होता है। एनीमिया होता है खून की कमी से होता है, लेकिन वो भी प्रिवेंटिव ब्लड लॉस नहीं होता है दोस्तों। कोagulation का तो इसमें कुछ रोल ही नहीं होगा, तो ऑप्शन हमारा यहाँ पे डी करेक्ट होगा, यानी कि हीमोस्टेसिस को हम बोलते हैं preventive blood loss of body. तो ऑप्शन यहाँ पे हमारा डी करेक्ट हो जाएगा। वीडियो को लाइक जरूर कर देना आप लोग। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हिपेरिन इज काइंड ऑफ, जो हिपेरिन है वो किस प्रकार का है, यानी कैसे यूज किया जाता है, उसका प्रकार क्या है। तो जो हिपेरिन होता है वो कोagulation के लिए यूज किया जाता है, या एंटी कोagulant होता है, पॉइजन होता है, या क्लॉटिंग फैक्टर होता है। तो दोस्तों जो हिपेरिन होता है वो एक एंटी कोagulant होता है। जब हम सैंपल लेते हैं तो हिपेरिन में इसलिए लेते हैं कि वो सैंपल को क्लॉट नहीं होने देगा, एंटी कोagulant का काम करेगा, यानी कि सैंपल हमारा सेपरेट रहेगा और वो क्लॉट नहीं हो पाएगा। तो इसलिए ऑप्शन हमारा यहाँ पे बी करेक्ट होगा। तो वीडियो को लाइक कर देना और मिलते हैं नए टॉपिक में।